आज इस वीडियो में मध्यकालीन भारत का तीसरा दिन है और दिल्ली सल्तनत हम लोग पढ़ रहे थे। इससे पहले हम लोगों ने गुलाम वंश पढ़ा था और गुलाम वंश में गुलाम वंश का टॉपिक कवर हो गया है और आज होगा खिलजी वंश। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और आप सभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गुलाम वंश के बाद खिलजी वंश आता है। तो खिलजी वंश से आज खिलजी वंश पढ़ेंगे। सर्वप्रथम देखेंगे कि खिलजी वंश का स्थापना किसने किया था। तो खिलजी वंश का स्थापना जलालुद्दीनखिलजी ने किया था। और गुलाम वंश का अंतिम जो उत्तराधिकारी या फिर शासक था वो था क्यूमर्स। उसकी हत्या करके खिलजी वंश की स्थापना किया था जलालुद्दीनखिलजी ने और अपनी राजधानी बनाया था किलो खो किलो खोरी को राजधानी बनाया था। तो खिलजी वंश का संस्थापक या स्थापना किया जलालुद्दीनखिलजी ने और अपनी राजधानी बनाया किलो खोरी को। और इसके समय क्या हुआ था ना, मानिक कपूर में विद्रोह हो गया था, ठीक है। इसके समय मानिक कपूर में विद्रोह हुआ था। तो विद्रोह को दबाने के लिए उसने अपने भतीजा को भेजा था और जलालुद्दीनखिलजी का जो भतीजा था अलाउद्दीन खिलजी, उसका भतीजा था, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी जो था, अलाउद्दीन खिलजी जलालुद्दीनखिलजी का भतीजा भी था और एक तरह से देखें तो दामाद भी था, क्योंकि जलालुद्दीनखिलजी की बेटी से अलाउद्दीन खिलजी ने विवाह किया था, ठीक है। तो भतीजा भी था और दामाद भी था। तो जब मानिकपुर में विद्रोह हुआ था, मानिकपुर में विद्रोह हुआ था तो उस समय मानिकपुर में विद्रोह हुआ तो अलाउद्दीन खिलजी को उसने वहाँ पे भेजा था कड़ा मानिकपुर में विद्रोह को दबाने के लिए। तो अलाउद्दीन खिलजी जो था उसमें सफल हो गया था। तो इससे प्रसन्न होकर जलालुद्दीनखिलजी ने उसे दक्षिण ए, मतलब कि वहाँ का गवर्नर बना दिया था, कड़ा मानिक कपूर का गवर्नर बना दिया था। और सर्वप्रथम दक्षिण भारत में आक्रमण करने वाला अगर पहला शासक है तो वो जलालुद्दीनखिलजी ही है, जो कि खिलजी वंश से था। वहाँ भी उसने अपने भतीजे को भेजा था दक्षिण भारत में आक्रमण करने के लिए। और उस समय जो शासक थे देवगिरी के शासक थे और उसके खिलाफ क्या कर दिया था, अलाउद्दीन खिलजी ने विद्रोह कर दिया था बारह सौ नब्बे ईस्वी में। और जलालुद्दीन देखिए, जब दक्षिण भारत जाता है अलाउद्दीन खिलजी तो वहाँ से उसे काफ़ी धन संपत्ति मिलता है। तो इससे जलालुद्दीन खिलजी जो है उसका इंतज़ार करता है कि वो उसका भतीजा धन संपत्ति को दक्षिण भारत से लूट के लाएगा, लेकिन ऐसा अलाउद्दीन खिलजी नहीं करता है। और वो क्या करता है, अलाउद्दीन खिलजी वो अपने जो जहाँ का गवर्नर था कड़ा मानिकपुर का, अलाउद्दीन खिलजी यहीं गया था और वो अपने चाचा के पास नहीं गया था, जिससे अलाउद्दीन खिलजी मानिकपुर आता है और अपना हिस्सा मांगता है, जिसने वो लूटा है, जो भी सोना चांदी जो भी है, जो भी धन संपत्ति लूटा है उससे हक मांगता है। तो अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, जलालुद्दीन खिलजी की हत्या कर देता है। इसे याद रखिएगा कि जलालुद्दीन खिलजी जलालुद्दीन खिलजी ने अलाउद्दीन खिलजी की हत्या कर देता है। कहाँ पे? जहाँ पे वो आता है कड़ा मानिकपुर में, वहाँ पे उसका हत्या कर देता है। और क्या करता है कि अलाउद्दीन खिलजी अपना राज्याभिषेक करवा लेता है बारह सौ छियानवे में। तो अलाउद्दीन खिलजी जलालुद्दीन खिलजी जो था बारह सौ बारह सौ नब्बे में बैठा गद्दी पे और मात्र छः साल ही शासन कर पाया। और उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी अपना राज्याभिषेक करवाता है, जो बलबन के द्वारा जो बनवाया गया था राजमहल, लाल थी जो लाल बलुआ पत्थर से बनाया गया था लाल महल, उसमें अपना राज्याभिषेक करवाता है अलाउद्दीन खिलजी। तो चलिए, जलालुद्दीन खिलजी तो समाप्त हो गया, अलाउद्दीन खिलजी ने उसका हत्या कर दिया। तो अब पढ़ेंगे अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा क्या-क्या कार्य हुए हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो अलाउद्दीन खिलजी ये गद्दी पर बैठा बारह सौ छियानवे में बताए हैं और ये कड़ा मानिकपुर का गवर्नर था, मतलब बना दिया गया था कड़ा मानिकपुर में ही। उसने क्या किया, राज्याभिषेक करवाया। उसका ये इसका जो मूल नाम था अली एवं गुरसपा इसका मूल नाम था और इसका उपनाम इसने अपने आप को दिया था सिकंदर ए सानी, यानी द्वितीय सिकंदर। ठीक है, इसने अपने आप को सिकंदर की उपाधि ली थी। इक्ता प्रणाली को समाप्त कर दिया था और इसके स्थान पर नगद वेतन प्रारंभ किया था। जब हम गुलाम वंश पढ़ाए थे तो बताए थे कि जो इल्तुतमिश था उसने इक्ता प्रणाली की शुरुआत करवाई थी। और इक्ता प्रणाली क्या होता था, तो वेतन के बदले में ज़मीन देना या भूमि देना इक्ता प्रणाली कहलाता था। तो अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, इक्ता प्रणाली को समाप्त करके नगद वेतन देना प्रारंभ किया, याद रखिएगा। और हुलिया तैयार करने की प्रथा इसने शुरू की।
मतलब कि सैनिकों में एक राष्ट्रीय चिन्ह कहिए या अलग सा एक अलग पोशाक जिससे पता चले कि ये हमारे गुट के सेना है। तो हुलिया तैयार करने की प्रथा अलाउद्दीन खिलजी के समय शुरू हुआ। घोड़ा दागने की प्रथा भी इसने शुरू करवाया, यानी कि घोड़ा पे भी इसने एक राजकीय चिन्ह बनाई जिससे इसके घोड़े की पहचान हो सके। अस्थाई सेना रखना इसने प्रारंभ किया, ठीक है। जैसे कि जानते हैं कि इसने नगद वेतन देना प्रारंभ किया, तो अस्थाई सेना रखना भी इसने प्रारंभ किया कि अब हम सेना को अपने पास रखेंगे, ठीक है। उसके बाद बाजार नियंत्रण प्रणाली इसने शुरू की, यानी कि बाजार में बहुत सारे भ्रष्टाचार फैल गए थे तो इसने बाजार नियंत्रण प्रणाली भी शुरू किया। मूल्य नियंत्रण प्रणाली भी शुरू किया, जिससे एक मूल्य तय किया जिससे लोग उसे बाजार में ज़्यादा पैसा ना ले, एक मूल्य नियंत्रण प्रणाली। फिर मापतोल नियंत्रण प्रणाली, यानी कि जो बाजार है उसमें ज़्यादा मतलब कि पैसा ज़्यादा लेके कम तौल के ना दे कोई, ऐसा इसने एक शुरू किया मापतोल नियंत्रण प्रणाली। तो अलाउद्दीन खिलजी जो है उसके द्वारा क्या क्या शुरू किया गया, तो हुलिया तैयार करने की प्रथा शुरू की गई, घोड़ा दागने की प्रथा शुरू की गई, अस्थाई सेना रखा इसने, वेतन नगद दिया, बाजार नियंत्रण प्रणाली शुरू की, मूल्य नियंत्रण प्रणाली, मापतोल नियंत्रण प्रणाली, ये सारे इसने इसने चेरई चेरई कर लेना शुरू किया और घर पर भी इसने कर लेना शुरू किया, जिसे गड्ढी कर कहते थे, यानी कि सेना जो रखवाली करते थे घर का तो उस पे ये कर लेता था कि हम आप, आप आपके घर को सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं तो हम उस पे भी कर लेंगे, जिसे गड्ढी कर कहते थे। और जो ये युद्ध में जो लूटते थे संपत्ति, ठीक है, जिसे हम लोग खुम्स कहते थे, खुम्स, तो युद्ध में जो लूटा गया संपत्ति था जिसे खुम्स कहते थे, तो पहले क्या था कि राजा एक चौथाई लेता था कर और तीन चौथाई जो थे सेना रखते थे। लेकिन जब ये अस्थाई सेना रखने लगा और उसे नगद वेतन देने लगा तो कहा कि जब हम सारे मतलब कि आपको नगद वेतन दे रहे हैं, अपने पास रख रहे हैं, तो अब क्या होगा, अब हम अब आप लोग एक चौथाई रखिए, मतलब कि अब जो होगा बाद में क्या हुआ कि तीन चौथाई राजा रखने लगा और एक चौथाई सेना रखने लगा, ठीक है, तो याद रखिएगा। और कृषि पर भी कर लिया था इसने, आधा आधा कर लेना प्रारंभ किया था कृषि पर भी, तो याद रखिएगा। और अलाउद्दीन खिलजी का निर्माण कार्य देखते हैं।
अलाउद्दीन खिलजी का निर्माण कार्य, तो अलाउद्दीन खिलजी का इसने अलाई दरवाज़ा का निर्माण करवाया जो कि दिल्ली में है। हजार खंभा वाला महल बनवाया, ठीक है। सीढ़ी का किला इसके द्वारा बनवाया गया। और वही बताया जो राजाभिषेक है, राजाभिषेक उसने लाल महल में करवाया था जो कि बलबन के द्वारा बनवाया गया था। अलाउद्दीन के आ, के निर्माण कार्य क्या था? तो अलाई दरवाज़ा बनवाया, हजार खम्बा का महल, सीढ़ी का किला और राजाभिषेक करवाया लाल महल में जो कि बलबन के द्वारा बनवाया गया था। और अलाउद्दीन खिलजी जो है गुजरात अभियान पे भी गया था। तो गुजरात अभियान के दौरान उसने क्या किया वो देखेंगे। तो बारह सौ संतानवे ईस्वी में उसने गुजरात अभियान शुरू किया। और बताए राज्याभिषेक कब करवाया था? बारह सौ छियानवे में राज्याभिषेक करवाया था, ठीक है। और एक साल के बाद वो गुजरात अभियान पे गया। तो गुजरात अभियान के दौरान एक हिंजड़ा था जिसका नाम था मलिक कपूर को उसने एक हज़ार दिनार में खरीदा था गुजरात अभियान के दौरान। काफ़ी इम्पोर्टेंट है, याद रहे। गुजरात अभियान के दौरान उसने क्या किया, मलिक काफूर को एक हज़ार दिनार में खरीदा गुजरात अभियान के दौरान और मराठी बेगम को भी अपने साथ ले आया और मलिक काफूर को दक्षिण भारत का देख रेख के लिए उसे सौंप दिया। फिर वो चित्तौड़ अभियान पे चला, तो चित्तौड़ पे उसने फिर आक्रमण किया। तो उसने कब किया था? तेरह सौ तीन में। और चित्तौड़ का राजा था राजा रतन सिंह, याद रखेंगे राजा रतन सिंह। और इसकी पत्नी थी रानी पद्मावती। और फिर क्या होता है कि अलाउद्दीन खिलजी द्वारा युद्ध में राजा रतन की मृत्यु हो जाती है, हत्या हो जाती है। और बाद में रा, रानी क्या करती है, पद्मावती जौहर को अपना लेती है राजस्थान में। जौहर क्या है, यानी कि अपने आप को आग में समर्पित कर लेना कर लेना वो होता है जौहर। और जौहर इसने क्यों किया था? क्योंकि राजा रतन सिंह की जब युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी ने मार दिया था और अलाउद्दीन खिलजी रानी पद्मावती से विवाह करना चाहता था, इसी में पद्मावती ने जौहर को अपना लिया था। और अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा क्या किया गया, तो वित्त विभाग की स्थापना की गई सारे टैक्स के देखरेख के लिए, जिसका नाम था दीवान ए मुस्तखराज। यह अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा शुरू किया गया। और अलाउद्दीन खिलजी का उत्तराधिकारी हुआ मुबारक शाह खिलजी, जो कि काफ़ी बेकार शासक हुआ मुबारक शाह खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी का उत्तराधिकारी हुआ। ठीक है, और देखते हैं तो अमीर खुसरो। अमीर खुसरो में कुल आठ सुल्तान के दरबार देखा है। अमीर खुसरो ने आठ सुल्तान का दरबार में थे या फिर उनका शासन प्रशासन देखा था। और अमीर खुसरो के बारे में बात करें तो अमीर खुसरो जो है बलबन से लेके मोहम्मद बिन तुगलक तक था अमीर खुसरो। और अमीर खुसरो की बात करें का जन्म कहाँ हुआ था, तो यूपी के ये निवासी थे और इनका पटियाला में जन्म हुआ था अमीर खुसरो का। और इसने आठ सुल्तानों की दरबार में ये रहा था या फिर देखा था। और अमीर खुसरो को क्या कहा जाता है, तो तूतिए हिंद कहा जाता है, यानी हिंद का तोता कहा जाता है अमीर खुसरो को। सितार का जनक और तबला का जनक अमीर खुसरो को कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कव्वाली का भी जनक देखे तो अमीर खुसरो को कव्वाली का भी जनक कहा जाता है। अमीर खुसरो ने कुल आठ सुल्तान के दरबार में रहे थे या फिर आठ सुल्तान को देखा था। और अला अमीर खुसरो के भी गुरु थे, अमीर खुसरो के गुरु थे निजामुद्दीन औलिया। और इन्हें इन्होंने सात सुल्तान के दरबार में रहे थे या फिर सात सुल्तान का वंश देखा था निजामुद्दीन औलिया। और निजामुद्दीन औलिया का शिष्य हुआ अमीर खुसरो, जिसने आठ सुल्तान का दरबार में थे। और मुबारक शाह बताए कि अलाउद्दीन खिलजी का उत्तराधिकारी हुआ और इसने खलीफा से अनुमति नहीं लिया था, याद रख सकते हैं, और खुद ही खलीफा घोषित कर लिया था। ठीक है, एकदम बेकार शासक था ये जो था। अलाउद्दीन खिलजी ने इतना धन संपत्ति रख लिया था, लूटपाट या फिर टैक्स लगा के जो भी, तो उतना वो संपत्ति को देखकर क्या हो गया था, ये पागल हो गया था और अजीब अजीब हरकतें करता था। तो देखिए दरबार में क्या करता था, नंगे पुरुष और नंगी स्त्रियां का समूह में रहता था, महिला का कपड़ा पहन के उछलते रहता था। ठीक है, और मुबारक शाह जब ये ये जो थे खुसरो खां, मुबारक शाह का ऐसी हरकतें देखते थे, क्योंकि खुसरो खां जो थे इसके दरबार में रहा करते थे, जैसे इसका जो रवैया था पसंद नहीं आया, आदत जो भी कहे, तो क्या किया है खुसरो खां ने मुबारक शाह की हत्या कर देता है। ठीक है, और निजामुद्दीन औलिया जो है, जो कि महान थी था, महान विद्वान जो भी कहें वो था। तो खुसरो खां क्या करता है, इन्हें पाँच लाख भेंट देता है और निजामुद्दीन औलिया को अपने दरबार में रखता है। ठीक है, खुसरो खां हत्या कर देता है। देखिए खुसरो खां की हत्या अब हो जाती है, जैसे कि मुबारक शाह की हत्या करता है खुसरो खां और खुसरो खां की हत्या कर देता है गयासुद्दीन तुगलक। और किस वंश का स्थापना करता है, तुगलक वंश का स्थापना करता है। तो खुसरो खां जो था पहले भारतीय मुसलमान शासक था। ठीक है, पहला भारतीय मुसलमान शासक दिल्ली सल्तनत में जो हुआ वो हुआ खुसरो खां। खुसरो खां का सेनापति रहता है कौन, गयासुद्दीन तुगलक, जो इसका हत्या कर देता है। ठीक है, इसे याद रखेंगे, सेनापति गयासुद्दीन तुगलक, और तुगलक वंश की स्थापना हो जाएगा। तो देखिए अगर तो क्या देखेंगे यहाँ कि मुबारक शाह की हत्या करेगा खुसरो खां और खुसरो खां का हत्या कर देगा गयासुद्दीन तुगलक। इतना याद रखना है। और क्या याद रखना है कि निजामुद्दीन औलिया जो था वो आठ सुल्तान सात सुल्तान को देखा था और अमीर खुसरो आठ सुल्तान को देखा था। निजामुद्दीन औलिया काफ़ी विद्वान था और अमीर खुसरो भी विद्वान थे, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट निजामुद्दीन औलिया के बारे में काफ़ी पढ़ेंगे जो तुगलक वंश में पढ़ेंगे और काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा, तो निजामुद्दीन औलिया याद रखना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इसके बाद हमारा तुगलक वंश होगा, तुगलक वंश होगा, लोधी वंश होगा, मतलब इसके बाद जो तीन वंश बचेंगे, कुल जो दिल्ली सल्तनत में पांच वंश हुए तो दो वंश हमने पढ़ लिया और दो तीन वंश और है तो उसको एक वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। तो चैनल पे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा और अच्छा लगे तो कमेंट भी कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।